नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जेपी शुक्ला और स्वागत है आपका हमारे चैनल the urban गुरुजी पे। आज हम बात करेंगे DIGITAL INDIA और CASHLESS INDIA के बारे में। तो अगर आप हिंदुस्तानी हैं तो आपके लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारा देश जो है आजकल बहुत ज़्यादा डिजिटल हो चुका है और कैशलेस होने की तरफ भी बढ़ रहा है। दोस्तों, हम जानेंगे कि ये कैसे हुआ और इसके लिए हमारी सरकार ने, हमारे देश ने कैसे प्रयास किए। तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपको और DIGITAL INDIA टॉपिक से क्वेश्चंस को कंप्लीट करने हो तो हमारे लेक्चर को पूरा देखिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, देखेंगे कि DIGITAL INDIA क्या है और CASHLESS INDIA क्या है और कैसे भारत को इसने बदला है पिछले पाँच छः सालों में। पहले जो हमारा देश था वो इस तरह नहीं था, हम बहुत ज़्यादा निर्भर थे कागजी कार्रवाइयों पे या फिर पेपर वाले कामों पे, पर आजकल ऐसा नहीं है। आजकल हमारे देश ने अपने आप को बहुत बदला है और एक विकासशील देश से विकसित देश की तरफ बढ़ने में जो चीज़ें सहायक हैं वो काम भारत ने किया है। तो हम देखेंगे कैसे ये सब हुआ है और किसने इसमें योगदान दिया है। तो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप बात करेंगे DIGITAL INDIA की, तो DIGITAL INDIA एक कैंपेन था और जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जुलाई मंथ में दो हज़ार पंद्रह के आसपास दो हज़ार पंद्रह में फर्स्ट ऑफ जुलाई को लॉन्च किया। तो इनका ये बेसिक मोटो ये था कि भारत के जितने भी गांव हैं उनको इंटरनेट से कनेक्ट किया जाए, लोगों के जो भी काम ऑफलाइन हो रहे हैं उनको ऑनलाइन किया जाए, मतलब इलेक्ट्रॉनिक किया जाए, तकनीकी माध्यम से किया जाए और लोगों को हो रही असुविधाओं को दूर करने के लिए सारे प्रयास ऑनलाइन किए जाएं। जैसे कि अगर आपको कोई आधार कार्ड बनवाना बनवाना है, पासपोर्ट बनवाना है, या फिर बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन काम होते हैं जो कि आप पहले ऑफलाइन करते थे लेकिन अब ऑनलाइन हो चुके हैं। तो DIGITAL INDIA का जो मोटो था बेसिकली वो भारत के कनेक्टिविटी को लेके था कि भारत के हर एक आदमी तक इंटरनेट की अच्छी पहुंच हो और उसका एक्सेस हो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से लोगों को आ, कोई भी काम करने के लिए, सरकारी योजनाओं के साथ साथ प्राइवेट योजनाओं का भी, और व्यक्तिगत अगर आप बिजनेस भी कर रहे हैं तो मीटिंग्स के लिए आप इंटरनेट का यूज़ करते हैं या फिर मीटिंग्स के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप का यूज़ करते हैं। तो जो इंटरनेट की क्वालिटी थी, हाई स्पीड इंटरनेट की, वो इसके माध्यम से इंक्रीज़ करी गई। अब अगर बात करेंगे इसकी लॉन्च डेट को तो उससे क्वेश्चन आ सकता है। तो लॉन्च डेट है first July twenty fifteen by Prime Minister Narendra Modi. इसका मोटो जो था वो पावर टू एम्पावर, मतलब हम ऐसी शक्ति दें जिससे वो लोगों को सुदृढ़ बना सके या मजबूत बना सके। तो इसके नाइन पिलर्स थे। पहला था इसमें ब्रॉडबैंड हाईवे का, सेकंड था यूनिवर्सल एक्सेस टू फोन्स, मतलब सबको हर जगह फ़ोन हो सबके पास और लोग बात कर सके। तीसरा था इसमें पब्लिक इंटरनेट एक्सेस प्रोग्राम, मतलब हर किसी के पास इंटरनेट का एक्सेस बहुत अच्छा हो। और ऐसे ही ई गवर्नेंस ऐप, ई क्रांति, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग, मतलब बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज जो हमारे देश में नहीं थे उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए बहुत सारे इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, एफ डी आई लाने के लिए।
इंफॉर्मेशन सबको उपलब्ध कराने के लिए, जैसे कि आप ऑनलाइन न्यूज़ देखते हो, यूट्यूब से न्यूज़ देखते हो, ये सब पहले नहीं था, पर अभी पाँच छः सालों में बहुत ज़्यादा क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है इसमें। अर्ली हार्वेस्ट, हाँ मतलब जैसे कि हार्वेस्टर वगैरह यूज़ करने का, टेक्निकल इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, ये सब चीज़ें इसके स्कीम के तहत आती हैं। आगे हम देखेंगे कि DIGITAL INDIA का हमने फ़ायदा क्या उठाया। तो अगर आप कॉमन इंडिविजुअल हैं, कोई भी काम करने आप तहसील में जाते हैं या फिर कोर्ट में जाते हैं, उसके लिए आपको बहुत सारे कागजी कार्रवाइयाँ करनी पड़ती पहले। पर जब से ये ई डिस्ट्रिक्ट ऐप आया है, वहाँ से आप अपने सारे डॉक्यूमेंट, जो फिर आप डोमिसाइल हो गया, इनकम सर्टिफिकेट हो गया या कोई और सर्टिफिकेट हो गया, उसको आप ऑनलाइन अप्लाई करके बनवा सकते हैं। उसके लिए आप परेशान नहीं होना पड़ेगा। एम पासपोर्ट जब से ऐप आया है तब से बहुत सारे लोगों ने पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये फ़ायदा है DIGITAL INDIA का भारत में। इलेक्ट्रॉनिक रूप से अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते हैं, जो कि बहुत बड़ा कंसर्न था पहले, लोगों के पैसे भी ज़्यादा लगते थे, करप्शन भी उसमें होता था, पर जब से ये ऑनलाइन सिस्टम स्टार्ट हुआ है तब से भारत में इस करप्शन की प्रॉब्लम को कंट्रोल करने में काफ़ी सहायता मिली है। अब अगर आपके पास ब्रॉडबैंड है, टेलीफोन कनेक्शन है या किसी और तरह से इलेक्ट्रिसिटी है, तो उसका बिल भी आपको सबमिट करना पड़ता है, जो कि अगर पहले ये था कि आपको ऑफलाइन करना पड़ता था सब कुछ, तो आपके टाइम की भी बर्बादी होती थी, आपको पैसा भी ज़्यादा देना पड़ता था। पर जब से ये ऑनलाइन सिस्टम हुआ है या फिर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम हुआ है, तब से आपका पैसा भी कम लगता है, उसके बीच आपसे कुछ कंसेशन भी मिलता है, प्लस आपका कन्वीनियंट भी रहता है, आप घर से या ऑफिस से ही कर सकते हैं सबमिट। और वर्क फ्रॉम होम जो कल्चर अभी अब हाल ही में लॉकडाउन का सिनेरियो चल रहा है, इस टाइम पे कोरोना वायरस का इम्पैक्ट पूरी दुनिया में हो चुका है, तो उस टाइम पे अगर हमारे पास, आप सोचिए, अज्यूम करिए चार पाँच साल पहले की सिचुएशन, जब हमारे पास इंटरनेट का एक्सेस अच्छा नहीं था, हमारे पास फोर जी नहीं था, हमारी इंटरनेट कनेक्टिविटी गाँव तक नहीं थी, तो उस टाइम आप अज्यूम ही नहीं कर सकते थे कि हम वर्क वर्क फ्रॉम होम जो कल्चर है हमारा इस टाइम पे, उसको कभी अडेप्ट कर पाएंगे। पर आज के सिनेरियो में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। भारत ने बहुत अच्छे से अडेप्ट किया है चीज़ों को, और भारत जिस तरह से आ, काम कर रहा है वो किसी विकसित देश की तुलना में बहुत बेहतर है। कॉस्ट कटिंग मतलब कि आ, पहले के कामों में हम आ, बहुत सारे लोगों को, मतलब मिडिल मैन जो होते थे उनको पैसे देते थे अपने काम कराने के लिए, जो कि अब ऑनलाइन होने से उनमें बहुत फ़ायदा हुआ है। कन्वीनियंट भी हमारे लिए हुआ, हमारा ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बचता है, इससे हमारे पर्सनल जो लेबर है, मतलब व्यक्तिगत जो मेहनत लगती है वो बचती है। सी एस सी जो कंज्यूमर सर्विस सेंटर्स जो खुल गए हैं जगह जगह गाँव में, वहाँ से लोग आधार कार्ड से पैसे निकाल सकते हैं, तो उनको बैंक में बहुत ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है अगर कोई ज़रूरी काम ना हो तो। इस तरह से आप देखोगे तो DIGITAL INDIA का बहुत फ़ायदा हमारे देश को हुआ है। अब आगे हम बात करेंगे कि CASHLESS INDIA के लिए क्या किया गवर्नमेंट ने। तो एक आपने बहुत कॉमन टर्म सुना होगा, BHIM U P I. तो सबसे पहले हम जानेंगे कि BHIM U P I क्या है। तो BHIM U P I का पूरा नाम है भारत इंटरफेस फॉर मनी, और यूपीआई का पूरा नाम है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो ये एक ऐसी सर्विस है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शुरू करी जिससे आपका जो ऑनलाइन पेमेंट है वो रिलायबल हो, सिक्योर हो और जल्दी हो सके। मतलब कि अगर आप किसी को पैसा भेज रहे हैं या किसी बिल का भुगतान कर रहे हो तो आप विश्वसनीय रहें कि कम से कम आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा, आपका पैसा आ, मतलब लूटा नहीं जा सकता है और आपका पैसा जल्दी से उनके पास पहुंच जाए। इन सभी सुविधाओं के लिए गवर्नमेंट ने ये भीम यूपीआई लॉन्च किया और जो आज के टाइम पे भारत की सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्रांति में या इलेक्ट्रॉनिक जो पेमेंट क्रांति हुई है उसमें भीम यूपीआई का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है भारत में। इसकी रिलीज डेट थी thirty of December twenty sixteen और इसका मोटो था fast secure reliable cash में cashless payment for India और इसको लॉन्च किया था National Payments Corporation of India N P C I ने। तो ये भीम यूपीआई ने काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है कैशलेस इकोनॉमी को लेकर। तो अभी आप देखोगे शहरों में अगर आप रहते हो, दिल्ली में, बेंगलोर में या मुंबई में, तो आपको वहाँ पे सब्जी लेने के लिए भी कैशलेस ट्रांजैक्शन की फैसिलिटी अवेलेबल है। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप फ़ोन से अपने पेमेंट करके पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे या किसी भी ऐप के द्वारा आप पेमेंट कर सकते हैं वहाँ पे। तो वो आपके लिए कन्वीनियंट भी है, आपका कॉस्ट इफेक्टिव भी है और साथ ही साथ आपका जो पैसा है वो बच भी रहा है एक तरीके से। आगे हम बात करेंगे कि भारत में ब्रॉडबैंड हाईवेज, ये इंटरनेट कनेक्टिविटी से जुड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अगर पहले के सीन में देखो आप दो हज़ार चौदह, तेरह, बारह उस टाइम का देखो तो हमारे देश में टू जी भी नहीं था, पर आज के टाइम में हमारे पास ब्रॉडबैंड आ चुके हैं। हर जगह इंटरनेट की कनेक्टिविटी इतनी अच्छी है कि हम अपने लोगों को ये इंटरनेट फैसिलिटी पहुंचा पा रहे हैं, जो बहुत ही ज़रूरी है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ब्रॉडबैंड हाईवेज का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल वे है भारत की इकॉनमी में। तो अब इकॉनमी की बात करें तो भारत की इकॉनमी इस टाइम पे three trillion dollar U S dollar के आसपास पहुंच चुकी है, जो कि बहुत अच्छी इंप्रेसिव है। और हमारा जो ग्लोबल एम है इस टाइम पे कि हम पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बने दो हज़ार चौबीस तक, जिसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और मोदी सरकार ने बहुत सारे अच्छे प्रयास किए हैं और कर रहे हैं निरंतर। अब हालांकि हमारा कोरोना वायरस जो पेंडेमिक है उससे हमें बहुत नुकसान हुआ है, पर जो हमारी सोच है, हमारा जो बेसिक फ्रेमवर्क है इकोनॉमी का, वो इस तरह का है कि हम लोकल कंजम्पशन पे ज़्यादा डिपेंडेंट है, तो हम ज़्यादा इससे प्रभावित नहीं होंगे क्योंकि लोगों की मांग तो रहेगी ही चीज़ों की, और हम अगर उत्पादन करेंगे तो वो उत्पादन की जो कंजम्पशन है वो तो होगी ही, प्लस हम अपने एक्सपोर्ट को, रेमिटेंसेस को या सर्विस सेक्टर को इम्प्रूव करके हम अपनी इकॉनमी को रिवाइव कर सकते हैं। तो इस प्रकार आपने देखा कि जो DIGITAL INDIA है, जो CASHLESS INDIA है, वो किस तरह से भारत की इकॉनमी को एक विकासशील देश की इकॉनमी से एक विकसित देश की इकॉनमी की ओर लेके जा रहा है। हालांकि हमारा एच डी I index बहुत अच्छा नहीं है, हमारे यहाँ बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, लोगों को भुखमरी की समस्या है, गरीबी की समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है, पर वो तो एक प्रॉब्लम है ही हमारे देश में। पर हमारे देश ने इन चीज़ों को टैकल करने के लिए एक विकास के रास्ते को अपनाया है, जिससे अगर लोगों के पास पैसे होंगे, लोग अच्छी जगहों पे जाएंगे, लोगों के पास फ़ोन्स की कनेक्टिविटी होगी, रोज़गार मिलेगा, तो धीरे धीरे जो भुखमरी की समस्या है, मेल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है, ये दूर हो जाएगी। और भारत एक जो साउथ एशियन कंट्रीज़ का ग्रुप है उसमें एक बड़ा देश तो है ही, प्लस साथ साथ वो एशिया का भी एक लीडिंग कंट्री बनेगा, जैसे कि इस टाइम पे जापान और साउथ कोरिया है या चाइना है। और अगर आपको ये लेक्चर प्रोडक्टिव लगा हो और आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे चैनल the urban गुरुजी को सब्सक्राइब करिए और thank you very much.